हाई एवरीवन वेलकम बैक टो माय चैनल वांस अगेन इन सीक्रेट लॉजिक और आज के इस वीडियो में मैं आप सब के साथ शेयर करने वाली हूँ एक रिव्यू है और यह मैंने जो है फ्लिप कार्ड से ओर किया है तो इसके बारे मैं बात में बात करूंगी सबसे पहले मै आप सब को यह बता दू कि आप सब की दिवाली कैसी गई मुझे जरूर कमेंट बॉक्स में शेयर करेगा अपनी दिवाली वाली एक्सपेरियंस और साथ साथ मुझे इंस्टरग्राम पर अपनी पिक्स रूँ शेयर करिए हैस्टेग सीक्रेट लॉजिक करके ताकि मुझे पता चले कि आप दिवाली पर किस तरीके से तयार हुए थे और आपकी दिवाली कैसे देए तो अगर अपने अभी तक मुझे इंस्टरग्राम पर फॉलो नहीं किया है तो प्लीज मुझे फॉलो करिए कि वहां में बहुत सारे जो है ना मेरे रीसेंट के पिक और कैमरे के पीछे जो पिक्स रहती है वह भी मैं अप्लोड करती हूं तो आप जरूर मुझे वहां के मेरी आइडी है सीक्रेट लॉजिक 11 और इसके जाट साथ मुझे हलो आप पर फॉलो करिए बहुत ही बढ़ी है आप बहुत ही इंट्रस्टिंग और विडियो में हां बनाती हूं त स्टार्टिंग 3,000 से तो बहुत जो एक्दम नॉर्मल होती है वह भी 3,000 से स्टार्टिंग रेट है क्योंकि मैं एक बढ़ शॉप पे गए थी और मैंने आसे रफल साधी के कालेक्शन स्टार्टिंग देखे थे और यह से 20,000-30,000 तग की साधियां है इसमें काफी महंगी ह क्योंकि जो नॉर्मल स्टाफ देखे वह तो पूरा जॉर्जित ही रहता है साधी का जैसे आम साधीयां रहते है वैसे ही लेकिन इसके बावजूद भी इसको रफल्स पनाने में प्लीट्स पनाने में जादा से लाइक करनी होती होगी या I don't know क्योंकि यह समें on-demand है क्रे मुझे भी अच्छी लगती है और मुझे आद है पहले शाद मुम्ताज जो एक्रिस थी वह इस तिर्के की साधियां पहनती थी इन दिनों सब हर को ही फ्लॉंट करना चाहता है तो बहुत ही अलिगेंट और शूर लगता है थोड़ा से यूनिक लगता है आपकी डेली वियर के रेगुलर साधी से तो आपको ऑनलाइन भी अमेजन पर फ्लिपकार्ट पर मिंत्रा पर वुनिक पर हर जगह जगह यह रफल साधी मिल जाएंगी देखने को प्राइज अकॉर्डिंग भी यह 1000 से उपर ही दिखते हैं इससे कम बिल्कुल भी नहीं दिखते हैं तो मैं ऐस चाहते हैं बड़ जिन थाउजन रुपेस इनवस्ट नहीं करना चाहते हैं वैसे हम साधी रोज-रोज मतलब एक साधी को रोज-रोज तो नहीं पहनते हैं फेस्टिवल्स पहनेंगे और उसके बद्स को मुर्ण देंगे तो मैंने एक साधी सर्च की जो मुझे काफे पीस लगा देखने में तो मैंने यह साधी ओर्डर की और मुझे चार से पांस दिन नी ओर्डर रेसीवर क्योंकि मैंने दिवाली के पहले इसको आप यह रिसीवर तो मैंने जो पिक्स देखी थी उसमें जो यलो कलर था वो बहुत ही प्यारा वाला यलो कलर तो मस्टर्ड प्यार यलो मैंने अजो यह रिसीवर के ये वाला आपका यह रिएलो आपका यहां देखी यह रिसीवर ये अजो इस टैपके फ्लावर्वर तो इस तरीके की यह साड़ी मुझे रशीव हुई यह 2 कलर में है रड एंड येलो दिस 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 दे येलो पार्ट यार ट यहाँ जो रफल्स ही नीचे वाले आप इसको देखें यह जो नीचे वाले रफलसी है यह पूर रड रड दी है और शाद इसका आचल भी रेड है और इस तरीके की लेस लगी हुई है लेंथ अकॉर्डिंग साड़ी सही है छोटी नहीं है ठीक है पट मुझे एक जिसका थोड़ा सा यह लगा इशू कलर का तो में भी ऑनलाइन जो हम पिक्चर सेखते हैं उससे उसकी क्वालिटी में थोड दर्स में थोड़ा तो डिफ्रेंस आहीं चाहता है तो बट मुझे वह कलर बहुत जादा प्यारा लगा था कंपारिजन तो इस वन और यह देखिए यहां से खुला भी है सिलाइस की तो इस तरीके से स्टिचिंग है कि यह बहुत ही नहीं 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 है आप यह देख सकते हैं दागे इसके निकले हुए हैं यह मुझे इसकी बिल्कुल अच्छी नहीं लगी और यह देखिए वाइद कलर की ढहिए से स्टिच किया गया है यह तो पोरी डागे निकली निकले सेंपार तो और आपके टूल का सारा काम खत्म होदो जाएगा या तो खुद बैठ किया तो आचल भी जो है यल्वी कलर में मुझे लगा कि शयाद आचल रहे है बड़ जिसके रफल से अब वह रड में दिये हैं बाकी पुरी सारी यल्व कलर में और यह इसके नों ने यह पीस दिया है ब्लाउस के लिए इस तरीके से है और यह इनफ है आपके ब्लाउस के लिए I think 70 या 80 cm है यह तो इस परफेक्ट फॉर ब्लाउस ओप्शन तो आप अगर डबल एक्सल या एक्सल साइस का भी ब्लाउस वियर करती है तो यह आपको इसली ह हो जाएगा ब्लाउस का इश्यू कोई नहीं है और यह कप्डा भी मुझे अच्छा लग रहा है ब्लाउस का कप्डा इस से कांड ओव सिल्क टैप ऑफ मेटारियर थोड़ सा रफ सिल्क है इस नोट सो सॉफ वाला सिल्क नहीं है थोड़ सा रफ टाइप का यह सिल्क है आप जो इसका कलर नहीं पसंद आया और जो इसके धागी खुले वे वह चीज मुझे बिलकुल ही अच्छी लगी और यह मैंने फिल्प कार्ट से रिसीव किया है प्राइस दिया हो था 7.99 रुपीज और मैंने इसको रिसीव किया है मैं प्राइस में चिन कर दूंदी कि मैंने इ जार नहीं है उन्हें देखना पड़ेगा और तो चलते हैं और मैं इसको पहन करके दिखाते हूं कि यह कैसी लग रही है साड़ी ओवर आल पहनने के बाद इसका लोग क्या सार है तो चली देखते हैं पर देखते हैं स्क्राइस आपके लिए आपके लिए यूस्फुल रहेगी तो अगर वीडियो पसंद आती है तो लाइक ज़रूर करीमें चानपर पहली बारा तो मेक्शुर सब्सक्राइब कर लीजें मिलती हमाँ से नेक्स वीडियों करते की लिए बाई